कि लोगों को सकने में रंग दिते हैं। कुछ खास रंग बार-बार दिखते हैं। रंगों का अलग ही शास्था हैं और सक्ट मे रंग दिखना ऐसंकें दें। यह वही रंगे जिनें समानिता शुब्दा से जोड़कर नहीं दिका जाता है। जैसे अगर आपको सपने में काला रंग लिखता है तो ये शुब संकेर नहीं माना जाता है बार-बार काला रंग लिखे उसाधार रहने के आउशकता है ऐसे में अपने इश्ट के अरादना ज़रूर करिए या महमुर्तुजित बंत का चप ज़रूर कर लिजिए सपने में लाल रंग डिखना रक्त बैरे का सूचक होता है ऐसे में गुड़का दान अच्छा फल देता है यदि पुरुश को बार-बार किसी स्त्री के सौपन दर्शन हो तो ये पुरुश के खराब स्वास्त एवं मान हानी का सूचक है यदी सपने में बार-बार वो इस तरी के साथ कहीं जाता हो तो ये उसके मन के कमजोर होने के निशानी है यदी संबले नहीं तो ऐसे वेक्टी कुछ समय के बाद कमजोरी, अकेला पन और आलस से का अनुभव करने लगते हैं यदी किसी इस तरी को बार-बार कोई बाहर का पुरुष दिखाई दे तो ये सेहत की खराबी की निशानी है ऐसे सपने यदी आदिक होते चले जाएं तो मन के अत्यादिक ठके होने के तथा दुखी होने के संकेत देता है अक्सर उपर से गिरने के स्वपन आते हैं ये दुर्भागे सूचक है इसका अर्थ है संकट आने वाला है जो धन और मान की हानी कराएगा सावधानी हमें इस समस्या से बचा सकती है ये कफ प्रकरती का भी सूचक है यदे बार-बार स्वयम को रोगी होता हुआ देखें तो तुल्चा का प्रयोग करना प्रारंब कर दें अनिता रख्त से संबंदित आदी कोई रोग निकट भविश्य में हो सकता है यदि स्वप्न में कोई गला दबाए या सोते सोते सांस की दिक्कत हो या स्वयम का मर्डर होते देखें तो भी सावधानी की आवशक्ता है इसका एक और तो अर्थी ये है कि श्वांस संबंदी परिशानी, मोटापा तथा गैस संबंदी रोग आपको परिशान करने वाला है तथा दूसरी और इसका अर्थी ये भी है कि आपका व्यापार तथा प्रतिष्ठा दाव पर लग सकते है ऐसे में नियम से अपने इश्ट की आराधना प्रारम करें तथा अपने हाथ पर सूर्य राहु तथा बुद्ध के परवत का अध्यन करते रहें और साथ ही जीवन रेखा का भी ज्यान रखें